हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल KAVINDRA BHAIYA में। तो आज हम लोग पढ़ेंगे कक्षा छः का महान व्यक्तित्व यूपी बोर्ड पाठ 28 बेगम हजरत महल जी के बारे में आज हम लोग पढ़ेंगे। प्रश्न, सभी प्रश्नोत्तर भी करेंगे। तो पहला हम लोगों का प्रश्न है, लॉर्ड डलहौजी ने नवाब वाजिद अली शाह को क्यों कैद किया? तो इसका उत्तर है, नवाब वाजिद अली शाह राज्य में सुधार करना चाहते थे और उन्हें अंग्रेजों का हस्तक्षेप पसंद नहीं था, इसीलिए लॉर्ड डलहौजी ने नवाब वाजिद वाजिद अली शाह को कैद किया। दूसरा प्रश्न है, अवध साम्राज्य के अंतर्गत कौन-कौन से क्षेत्र थे? तो उत्तर है, अवध साम्राज्य के अंतर्गत सीतापुर, मुहम्मदी, सिकरौरा, गोंडा, बहराइच, फैजाबाद, सुल्तानपुर, सलोन, बेगमगंज आदि क्षेत्र थे। और तीसरा प्रश्न है, नेपाल के राजा ने बेगम हजरत महल को शरण देने में पहले असमर्थता क्यों जताई? तो इसका उत्तर है, नेपाल के राजा बेगम हजरत महल को शरण देकर अंग्रेजों का विरोध नहीं करना चाहते थे। चौथा प्रश्न है, अठारह सौ सत्तावन के संग्राम में बेगम हजरत महल द्वारा किए गए प्रमुख कार्यों की सूची बनाइए। तो इसका उत्तर है, बेगम हजरत महल ने राजकाज के कार्यों में तत्परता से कार्य किया। उन्होंने योग्य अधिकारियों को ऊंचे पदों पर नियुक्त किया। विषम परिस्थितियों और सीमित साधन होने पर भी उन्होंने लोगों को, लोगों में उत्साह भर दिया। उन्हें उच्चाधिकारी और सामंतों को संगठित किया। बेगम ने स्त्रियों का एक सैनिक संगठन बनाया। कुछ स्त्रियों को उन्होंने जासूस के कार्य सौंपे। तो दोस्तों, हम लोगों का पांचवा प्रश्न है, सही व गलत का चिन्ह लगाइए। चिन्ह लगाकर हम लोगों को बताना है। तो चलिए पहला देखते हैं। पहला क नंबर है, वाजिद अली शाह अठारह सौ सैंतालीस में अवध की गद्दी पर बैठे, यह हम लोगों का सही है। और ख नंबर है, बेगम हजरत महल ने साम्राज्यवादी सहायक संधि पर हस्ताक्षर कर दिया था, यह हम लोगों का गलत है। ग नंबर है, बेगम हजरत महल नवाब वाजिद अली शाह को पत, की पत्नी थी, तो यह सही है। ठीक है, तो दोस्तों बेगम हजरत किस महल किसकी पत्नी थी? तो वाजिद अली शाह की पत्नी थी। ठीक है, यह याद रखिएगा हमेशा।
घ नंबर है, बेगम हजरत महल ने अंग्रेज़ों के मान सम्मान और पेंशन के प्रस्ताव को स्वीकार कर लिया, यह गलत है, ठीक है। अब हम लोग छः नंबर प्रश्न करेंगे, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए, पूर्ति करके हम लोग को बताना है, ठीक है। तो क नंबर है, अवध अवध साम्राज्य को यहाँ पे खाली स्थान है, ने सन अठारह सौ छप्पन ईस्वी में अंग्रेज शासन के अधीन कर लिया। तो कौन कर लिया? लॉर्ड वेलेजली या डलहौजी या हैवलाक। तो डलहौजी ने यहाँ पे भरा जाएगा डलहौजी, ठीक है। ख नंबर है, ला, लॉर्ड वेलेजली ने यहाँ खाली स्थान है से साम्राज्यवादी सहायक संधि पर हस्ताक्षर किए कर लिया। कौन कर लिया? तो सआदत अली ने या वाजिद अली ने, वाजिद अली शाह ने या फिर बेगम हजरत महल ने। तो इसका हो जाएगा यहाँ पे यह सही हो जाएगा, सआदत अली ने, ठीक है। तो ग नंबर है, लखनऊ पर अंग्रेजों के आधार के पश्चात बेगम हजरत महल अपने पुत्र के साथ रिक्त स्थान यहाँ पे है चली गई। कहाँ चली गई? कोलकाता चली गई, दिल्ली चली गई या नेपाल चली गई? तो वो अपने बेटे के साथ नेपाल चली गई, तो वहाँ रिक्त स्थान पे नेपाल भरा जाएगा, ठीक है। घ नंबर है, चिनहट युद्ध में हराने के बाद सभा अंग्रेज अंग्रेजों ने लखनऊ के रिक्त स्थान में शरण ली। कहाँ पे ली? तो रेडिजे रे, रेजिडेंसी या आलमबाग या शाही महल, तो रेजिडेंसी, ठीक है। तो दोस्तों आप सभी को यह हमारा वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। अगर आप हमारे वीडियो पर नए हैं तो हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।